Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको off shoulder peplum top बनाने का एकदम परफेक्ट तरीका बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने ये डेढ़ मीटर क्रेप का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे अपनी पसंद से किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे। तो फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। और देखिए इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो चौदह इंच की रखी है। तेरह इंच की लंबाई हमारी रेडी होगी क्योंकि हम इसे off shoulder बनाने वाले हैं तो टॉप पार्ट की लंबाई हमें ज़्यादा नहीं लेनी है। अभी देखिए ऊपर से हमें शोल्डर के लिए सात इंच पर निशान लगाना है। तो जितना भी आपका शोल्डर होता है उसका आधा करके आपको लेना है। तो मेरा शोल्डर का मेजरमेंट चौदह इंच का है तो उसका आधा मैंने सात इंच पर निशान लगाया है। अभी देखिए आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें सात इंच पर ही निशान लगाना है। सात इंच पर निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है और उसमें हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने ग्यारह इंच पर निशान लगाया है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करना है और दो इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मेरे जो चेस्ट का मेज़रमेंट है वो छत्तीस इंच का है और उसका चौथा भाग नौ इंच होता है और दो इंच मैंने एक्स्ट्रा रखा है। अभी नीचे से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें दो इंच ऐड कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए। तो मैंने दस इंच पर निशान लगाया है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करके दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अभी साइड से भी हम लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अभी देखिए हम गले की चौड़ाई के लिए इसमें निशान नहीं लगाएंगे क्योंकि हम off shoulder top बनाने वाले हैं तो इसमें हम गले की चौड़ाई नहीं रखेंगे। सिर्फ जो हमने आर्म होल के लिए निशान लगाया है तो उसका आधा हमें यहाँ पर निशान लगाना है। देखिए जैसे कि आर्म होल हमारा सात इंच का है तो उसका आधा होता है साढ़े तीन इंच, तो मैंने यहाँ पर साढ़े तीन इंच पर निशान लगाया है। और देखिए जहाँ पर बंद वाली साइड है वहाँ पर भी हमें साढ़े तीन इंच पर ही निशान लगाना है। तो देखिए आप इस तरीके से भी निशान लगा सकते हैं। देखिए इंची टेप को इस तरीके से रखना है और जितना भी आपका आर्म होल है उसका आधा करके इस तरीके से निशान लगाते हुए एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो देखिए इस तरीके से मैंने सीधी लाइन ड्रॉ कर दी है। अभी एक इंच पर निशान लगाते हुए हमें आर्म होल के लिए राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। ये देखिए इस तरीके से हम राउंड शेप ड्रॉ कर देंगे आर्म होल के लिए। अभी देखिए क्योंकि हम off shoulder बनाने वाले हैं तो ऊपर की तरफ से हमें पट्टी भी फोल्ड करनी होगी, तो उसके लिए भी हम यहीं पर निशान लगा देंगे। तो देखिए ऊपर से इस तरीके से हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है क्योंकि देखिए हम ऊपर से आधा इंच तक की फ्रिल भी बनाने वाले हैं तो हमें डेढ़ इंच तक की इसमें पट्टी रखनी होगी, तभी हमारे आधा इंच तक की फ्रिल इसमें बन पाएगी। तो इस तरीके से दोनों साइड से हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और एक लाइन ड्रॉ कर देनी है और यहीं से हमें इसकी कटिंग करनी है। तो डेढ़ इंच पट्टी के लिए हमें एक्स्ट्रा ही रखना होगा, तभी हमारा off shoulder top एकदम परफेक्ट तरीके से बन पाएगा। अभी हमें इसकी इसी तरीके से कटिंग करनी है जैसे हमने निशान लगाया है, बिल्कुल उसी तरीके से।
तो ये देखिए इस तरीके से मैंने कटिंग कर दी है। अभी देखिए जिस तरीके से हमने टॉप पार्ट की कटिंग की है बिल्कुल उसी तरीके से हमें स्लीव की भी कटिंग करनी होती है। तो स्लीव के लिए फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो भी इसकी बंद वाली साइड है और नीचे से दोनों साइड इसकी खुली हुई है। और देखिए इसकी जो लंबाई मैं रखने वाली हूँ वो चौदह इंच की रखने वाली हूँ। तो देखिए मैं इसमें शॉर्ट स्लीव ही बना रही हूँ, आप चाहे तो लॉन्ग स्लीव भी बना सकते हैं, तो आपको स्लीव की लंबाई ज़्यादा रखनी होगी। अभी देखिए ऊपर से जो हमारा बंद वाला पार्ट है वहाँ पर हमें टॉप का कोई भी एक पार्ट ऊपर से अच्छे से मिलाते हुए रख देना है और जैसे हमने आर्म होल कट किया है बिल्कुल उसी तरीके से हमें
उसी शेप में हमें आर्म होल के लिए राउंड शेप ड्रॉ करना है, क्योंकि हम स्लीव की कटिंग करने वाले हैं तो बिल्कुल ऐसे ही हमें स्लीव की भी कटिंग करनी होती है। तो हमें अलग से पट्टी इसमें अटैच करने की ज़रूरत नहीं होती है। अभी देखिए जितनी भी आपकी स्लीव का मेज़रमेंट हो उतना आपको पहले निशान लगा लेना है और उसमें आपको तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि नीचे से हम इलास्टिक लगाने वाले हैं इसलिए हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है। अगर आप इलास्टिक नहीं लगाते तो आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। तो मैंने आठ इंच पर निशान लगाया है और साइड से हमें इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी हमें स्लीव की भी कटिंग कर देनी है। तो देखिए मैंने स्लीव की भी कटिंग कर ली है। अभी देखिए क्योंकि ऊपर से इसकी बंद वाली साइड थी तो इसकी भी हमें कटिंग कर देनी है। तो हमारी दो स्लीव निकल कर आएंगी क्योंकि ऊपर से इसकी बंद वाली साइड थी। तो देखिए मैंने कटिंग कर ली है और इस तरीके से ये हमारी दोनों स्लीव भी कट हो चुकी है। जैसे टॉप पार्ट की कटिंग की थी बिल्कुल उसी तरीके से। अभी देखिए बॉटम पार्ट के लिए जितना भी बचा हुआ फैब्रिक था उसकी मैंने ये दो पट्टियाँ कट कर ली है, क्योंकि मैं प्लीटेड peplum top बनाने वाली हूँ। अगर आप अम्ब्रेला शेप में बनाते हैं तो आपको अम्ब्रेला शेप में इसकी कटिंग करनी होगी। तो इस तरीके से मैंने दो पट्टियाँ कट कर ली है। और देखिए बॉटम पार्ट की जो लंबाई मैंने रखी है वो बारह इंच की रखी है। आप अपनी पसंद से बॉटम पार्ट की लंबाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और देखिए इसकी जो पूरी चौड़ाई है वो कम से कम हमें चालीस से बयालीस इंच तक की लेनी है, क्योंकि हम इसमें प्लेट्स लगाने वाले हैं। अभी देखिए सबसे पहले हमें टॉप पार्ट को सीधा रखना है और देखिए हम कोई भी एक स्लीव को उल्टा रखेंगे तो ध्यान रहे स्लीव की सीधी साइड अंदर वाली साइड है और जो टॉप पार्ट की सीधी साइड है वो ऊपर वाली साइड है। तो ध्यान रहे स्लीव को हमें उल्टा रखना है। और जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं तो आर्म होल के ऊपर आर्म होल को रखना है और इस तरीके से पहले हम इसमें पिंस लगा लेंगे, उसके बाद हम इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से हमारी एक स्लीव जॉइंट हो जाएगी।
और देखिए इसी तरीके से जो दूसरी साइड का आर्म होल है उसके ऊपर हमें दूसरी स्लीव को रखना है। तो देखिए स्लीव को हमें उल्टा रखना है, टॉप का पार्ट हमने सीधा रखा है तो दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ है और दूसरी स्लीव को रखते हुए इस तरीके से हम इसके ऊपर भी पिंस लगाएंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। और पिंस लगाने के बाद हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो इस तरीके से हमारी दोनों ही स्लीव एक ही टॉप पार्ट के साथ जॉइंट हो जाएगी। उसके बाद दूसरा टॉप पार्ट कैसे जॉइंट करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी।
तो देखिए मैंने दोनों साइड से आर्म होल के ऊपर सिलाई लगा दी है और ये दोनों ही स्लीव हमारी एक ही टॉप पार्ट के साथ जॉइंट हो चुकी है। ये देखिए आप देख सकते हैं दोनों ही स्लीव जॉइंट हो चुकी है। अभी हमें क्या करना है कि हमें दूसरा टॉप पार्ट लेना है। तो देखिए ये जो एक साइड की हमारी स्लीव है, ये देखिए सीधी साइड इसकी ऊपर वाली साइड है। तो इस स्लीव के ऊपर हमें टॉप पार्ट को रखना है। तो उल्टी साइड नीचे की साइड है और सीधी साइड ऊपर की साइड है। और इसके ऊपर जो हमारा दूसरा वाला टॉप पार्ट है वो भी हमें उल्टा ही रखना है। तो देखिए टॉप पार्ट की सीधी साइड अंदर की तरफ है और टॉप पार्ट को हमें उल्टा रखना है। और टॉप पार्ट का जो एक साइड का आर्म होल है उसे हमें स्लीव के आर्म होल के ऊपर इस तरीके से रखना है। और यहाँ पर भी हम पिंस लगाकर इसे सिक्योर कर लेंगे ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी हो। उसके बाद हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो देखिए दूसरे टॉप पार्ट के साथ हमारे एक स्लीव जॉइंट हो जाएगी। अभी देखिए टॉप पार्ट का जो दूसरी साइड का आर्म होल है, ये देखिए आप देख सकते हैं ये जो दूसरी साइड का आर्म होल है उसे हमें जो हमारी दूसरी स्लीव है उसके ऊपर रखना है। तो देखिए ये जो हमने स्लीव लगाई हुई है वो इसकी ऊपर वाली साइड है, वो सीधी साइड है और ये जो हमारा दूसरा वाला टॉप पार्ट है वो हमारा उल्टी साइड है। तो ये देखिए दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ है। तो देखिए आपको क्लियरली समझ में आ रहा होगा इस तरीके से दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ है और टॉप पार्ट का जो दूसरी साइड का आर्म होल है उसे हमें दूसरी स्लीव के आर्म होल के साथ इस तरीके से मैच करना है। और यहाँ पर भी पिंस लगाकर इसे सिक्योर करते हुए इसके ऊपर भी हम सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से दोनों ही टॉप पार्ट के साथ हमारी स्लीव दोनों तरीके से जॉइंट हो जाएगी एकदम परफेक्ट तरीके से। बहुत ही आसान है इसे जॉइंट करना। तो देखिए मैंने दूसरे टॉप पार्ट के साथ भी स्लीव को अटैच करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। अभी देखिए इसे हम सीधा करेंगे तो इस तरीके से हमारी दोनों ही स्लीव जॉइंट हो चुकी है दोनों ही टॉप पार्ट के साथ। आप देख सकते हैं साइड की दोनों हमारी स्लीव है और ये दोनों हमारे टॉप पार्ट है। तो इस तरीके से हमारा off shoulder top part और स्लीव दोनों ही जॉइंट हो चुके हैं। और ये देखिए ये कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। साइड में दोनों साइड हमारी स्लीव आएंगी और ये दोनों आमने सामने हमारे टॉप पार्ट आएंगे। अभी सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो हमारी स्लीव है इसकी जो बॉर्डर है इसे हमें इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो बिल्कुल बारीक बारीक हमें इसकी बॉर्डर को डबल फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है दोनों साइड की स्लीव के ऊपर। तो देखिए मैंने इसकी बॉर्डर पर सिलाई लगा दी है, दोनों ही स्लीव की बॉर्डर को मैंने सिलाई लगा दी है। अभी हम इसमें इलास्टिक लगाने वाले हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना है, तो देखिए पहले जो नीचे वाली साइड है वहाँ पर हमें आधा आधा इंच पर इस तरीके से निशान लगाना है। जितनी भी स्लीव की चौड़ाई है पूरे में हमें आधा आधा इंच पर इस तरीके से निशान लगाते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद हमें पतली सी इलास्टिक लेनी है। तो इलास्टिक का मेज़रमेंट आपको कैसे लेना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए जितनी भी आपकी स्लीव की चौड़ाई है तो इंची टेप को इस तरीके से घुमाते हुए रखना है।
तो देखिए जितना भी आपका मेज़रमेंट आता है उससे एक इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि दोनों साइड से आप आधा आधा इंच तक इसकी फिटिंग भी करेंगे तो एक इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है। तो मेरी जो स्लीव का मेज़रमेंट है वो दस इंच का आया है, तो मैंने ग्यारह इंच का इलास्टिक लिया है। अभी देखिए हमें इलास्टिक को इस तरीके से खींचना है और जो हमने लाइन ड्रॉ की है उसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी हमें लाइन ड्रॉ करते हुए इलास्टिक को इस तरीके से खींचते हुए अटैच कर देना है। तो ये देखिए मैंने इलास्टिक को अटैच कर लिया है और देखिए सीधी साइड से आप देखेंगे तो कितनी सुंदर इसकी गैदर्स बन जाती है। तो ये स्लीव बनाना भी बहुत ही आसान है। तो मैंने दोनों स्लीव के ऊपर इलास्टिक को अटैच कर लिया है।
अभी हम सबसे पहले इसका off shoulder रेडी कर लेते हैं। तो देखिए जिसके लिए सबसे पहले हमें इसकी जो बॉर्डर है उसे हमें आधा इंच तक एक बार फोल्ड करना है और पूरे में हमें सिलाई लगा देनी है। ये देखिए इस तरीके से आधा इंच तक हम इसे फोल्ड करेंगे और पूरे में हम सिलाई लगा देंगे ऊपर वाले पार्ट में। उसके बाद हमें इसे एक इंच तक इस तरीके से फोल्ड करना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगानी है। लेकिन ध्यान रहे थोड़ी सी जगह हमें खुली छोड़नी है क्योंकि हम इसमें से इलास्टिक को पास करने वाले हैं, इसलिए हमें एक इंच तक इसे फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई लगानी है और थोड़ी सी जगह हमें खुली छोड़नी है इलास्टिक को पास करने के लिए। तो एक इंच तक ही हमें इसे फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगानी है। तो देखिए मैंने इसे फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है और ये थोड़ी सी जगह मैंने खुली छोड़ी है इलास्टिक को पास करने के लिए।
अभी देखिए off shoulder top हमारा दो तरीके से बनता है। एक वाला तरीका जो होता है उसमें आप चाहे तो फ्रिल बना सकते हैं और दूसरा वाला तरीका जो होता है अगर आप ना चाहे फ्रिल बनाना तो ऐसे ही आप इसमें इलास्टिक लगा सकते हैं, क्योंकि आप फ्रिल अपनी पसंद से बना भी सकते हैं और चाहे तो ना भी बना सकते हैं। तो अगर आप फ्रिल नहीं बनाना चाहते तो इलास्टिक को ऐसे ही इसमें से पास कर दीजिएगा। और अगर आप फ्रिल बनाना चाहते हैं तो देखिए आपको इलास्टिक लेनी है और जितनी भी चौड़ी आपकी इलास्टिक है उसे इस तरीके से नीचे वाली साइड से रखना है। तो देखिए जहाँ पर हमने सिलाई लगाई है वहीं पर हमें इसे इलास्टिक को रखना है और जितनी हमारी इलास्टिक की चौड़ाई है उतना हमें इस तरीके से निशान लगा देना है। तो देखिए एक इंच तक हमने फैब्रिक को फोल्ड किया था तो इलास्टिक की जो चौड़ाई है वो हमारे आधा इंच तक की ही है, तो आधा इंच ऊपर से हमारा फैब्रिक एक्स्ट्रा बच जाता है, तो उसकी हम इसमें फ्रिल बनाने वाले हैं। तो जितनी भी इलास्टिक की चौड़ाई है उतना आपको पूरे ही जितना भी off shoulder का राउंड है उसमें आपको इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर देनी है, या फिर आप अंदाजे से भी इसमें सिलाई लगा सकते हैं। उसके बाद हमें इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। तो कोई भी गैप हमें ऊपर की तरफ से नहीं छोड़ना है, पूरे में ही हमें सिलाई लगानी है।
तो देखिए पूरे में मैंने सिलाई लगा दी है और ये जो गैप हमारा है वो नीचे की साइड से रहेगा। अभी देखिए आपको ध्यान देना है क्योंकि off shoulder top में सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी पार्ट होता है वो इसी इलास्टिक का मेजरमेंट होता है। तो अगर आप इलास्टिक प्रॉपर मेजरमेंट से अगर लेते हैं तभी आपका off shoulder top आपके शोल्डर के ऊपर एकदम परफेक्ट तरीके से बैठ जाता है, नीचे गिरने की बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं होती है। तो आपको ध्यान देना है, आपको इलास्टिक का मेजरमेंट एकदम परफेक्ट तरीके से लेना है। जैसे कि दोनों हाथों को मिलाते हुए जो हमारा राउंड होता है, जैसे आप स्क्रीन पर साइड में तस्वीर देख रहे हैं उस हिसाब से आपको इलास्टिक का मेज़रमेंट लेना है। तो जितना भी आपका पूरा राउंड का मेज़रमेंट आता है उसमें आपको तीन इंच इलास्टिक कम लेना होता है, तभी आपका परफेक्ट तरीके से off shoulder top आपके शोल्डर के ऊपर बैठ पाएगा। तो आपको इलास्टिक का मेज़रमेंट परफेक्ट तरीके से लेना है। तो मेरा जो पूरे राउंड का मेज़रमेंट है वो चालीस इंच का आया है, तो उसमें मैंने तीन इंच इलास्टिक कम लिया है, यानी कि मैंने थर्टी सेवन इंच का इलास्टिक लिया हुआ है। तो आपको भी इसी तरीके से इलास्टिक का मेज़रमेंट लेना है और उसमें आपको तीन इंच कम का इलास्टिक लेना है, तभी आपका off shoulder top आपके शोल्डर के ऊपर एकदम परफेक्ट तरीके से बैठ जाएगा और नीचे भी नहीं गिरेगा। उसके बाद देखिए जो हमने थोड़ी सी जगह खुली छोड़ी है उसमें से हमें इलास्टिक को सेफ्टी पिन की मदद से पास कर लेना है। एकदम आसान तरीके से इलास्टिक हमारा पास हो जाता है। तो आपको इसी तरीके से इलास्टिक का मेज़रमेंट लेते हुए इलास्टिक को पूरे ही राउंड में से पास कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद दोनों इलास्टिक को मिलाना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। और जो थोड़ी सी जगह हमने खुली छोड़ी थी इलास्टिक को पास करने के लिए, उसके ऊपर भी हमें इलास्टिक को अटैच करने के बाद, यानी कि इलास्टिक को पास करने के बाद उसके ऊपर भी सिलाई लगाकर इसे लॉक कर देना है।
तो
I hope so कि मैंने जो आपको बताया है वो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा और आपको off shoulder top बनाने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने इलास्टिक को पास करते हुए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है और ऊपर देख सकते हैं जो हमने सिलाई लगाई थी वहाँ पर इस तरीके से फ्रिल बन चुकी है और बहुत ही सुंदर लगती है। अभी हम बॉटम पार्ट को इसमें अटैच करेंगे। तो देखिए आप सिंपल तरीके से अगर अम्ब्रेला भी बनाते हैं तो जैसे हम अम्ब्रेला फ्रॉक की कटिंग करते हैं उस तरीके से कटिंग करना है और सिंपली इसे अटैच कर देना है। लेकिन क्योंकि मैं प्लीटेड बना रही हूँ तो यहाँ पर मैंने पट्टियाँ जो कट की है उसे हमें टॉप पार्ट के ऊपर उल्टा रखना है और इस तरीके से हमें छोटी-छोटी प्लेट्स लगाते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देनी है। जितनी भी हमारी प्लेट्स आती है उस तरीके से हमें इसमें प्लेट्स लगाकर टॉप और बॉटम पार्ट को अटैच कर लेना है दोनों ही साइड से। और अगर आप चाहे तो इसमें गैदर्स भी बना सकते हैं, लेकिन गैदर्स बनाने से आसान तरीका मुझे ये प्लेट्स लगाना लगता है, इसलिए मैं प्लेट्स लगाते हुए ही बॉटम पार्ट को अटैच करती हूँ। तो देखिए मैंने बॉटम पार्ट के ऊपर इस तरीके से प्लेट्स लगा दी है और टॉप और बॉटम पार्ट को मैंने अटैच कर लिया है दोनों ही साइड से। अभी हमें इसे उल्टा कर लेना है और देखिए जो हमने स्लीव अटैच की थी वहाँ पर हमें सिर्फ आधा इंच का ही गैप छोड़ना है, क्योंकि हमने इलास्टिक में आधा इंच का ही सिलाई मार्जिन छोड़ा था, इसलिए आधा इंच का गैप छोड़ना है और नीचे की साइड हमें दो इंच का गैप छोड़ते हुए इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देनी है।
और इसी तरीके से दूसरी साइड भी स्लीव में आधा इंच का गैप छोड़ना है और नीचे की साइड पर दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। उसके बाद जो नीचे की बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो ये देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है, दोनों ही साइड से मैंने इसकी फिटिंग कर ली है और नीचे की जो बॉर्डर है उसे भी मैंने डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और इसी के साथ ये हमारा off shoulder peplum top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much friends.